हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अभ्यास प्रश्न बैंक कक्षा आठ के विषय विज्ञान की। NAS का जो एग्जाम है आपको बारह नवंबर को प्रस्तावित है, उसी के लिए आपको बेस्ट एंड बेस्ट तैयारी करनी है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने एक से तीस तक के प्रश्नों को समझाया था, आपको उनका आंसर बताया था और इसी से प्रश्न आएंगे, आप इसी को रट कर रट कर जाएं अच्छे से। इस वीडियो में इकतीस से साठ तक के प्रश्नों को करेंगे। थोड़ा सा समय निकाल के इस वीडियो को कंप्लीट देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं।
देखिए इकतीसवां क्वेश्चन है आपका, बारिश के दिनों में जलाशयों यानी जो जल भर जाते हैं तालाब वगैरह, जलाशयों का जल प्रदूषित हो जाता है, ऐसे जल के उपयोग से आपके मित्र को उल्टी दस्त की शिकायत हो गई है, उसे आप क्या सलाह देंगे? तो इकतीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उपयुक्त सभी। क्या क्या? पानी को उबाल कर पिएं, डॉक्टर्स के उपचार लेंगे और ओ ओ आर एस का घोल भी उपयोग करें। बत्तीसवां क्वेश्चन है कि बारिश के दिनों में जलाशयों का जल प्रदूषित हो जाता है, ऐसे जल के उपयोग से बीमारियों की संभावना बढ़ जाती है, जल के शुद्धिकरण के लिए आप किस विधि का उपयोग करेंगे? तो बत्तीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा उपयुक्त सभी। कौन कौन सी? फिटकरी भी डाल सकते हैं, क्लोरीन की गोलियां भी मिला सकते हैं और जल को उबालकर शुद्ध भी कर सकते हैं। अगला है, निम्न में से कौन सा सेल का सांकेतिक चित्र है? सेल जो बैटरी आप देखते हैं उसका सांकेतिक चित्र आपको बताना है, संकेत। तैंतीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, आगे होता है प्लस, पीछे होता है माइनस का चिन्ह, आप देखते हैं, ठीक है। थर्मामीटर में कौन सा चमकीला पदार्थ भरा होता है? तो थर्मामीटर का चौंतीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर शाह पारा, ठीक है। जो पारा होता है मरकरी, वो थर्मामीटर जो डॉक्टर आपका यूज करते हैं टेम्परेचर नापने के लिए, उसमें वो भरा रहता है। अगला क्वेश्चन है, एक्स धातु का हथेली पर रखने से वह तुरंत पिघल जाती है, एक्स का नाम बताइए। तो पैंतीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर the gallium. Gallium को हम हथेली पर रखेंगे तो हीट से वो तुरंत पिघल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, एक परख नली में जस्ते के कुछ टुकड़े डालकर उसमें एक्स पदार्थ मिलाने पर एक्स गैस बन वाई गैस बनती है, तो निम्न में एक्स वाई का क्या है? तो बच्चों मैं आपको बताऊं, अगर हम किसमें एक्स पदार्थ मिलाने पर तो टुकड़े डालकर जस्ते के टुकड़े में यदि हम एक्स का मान हो जाएगा आपका छत्तीसवीं का सही आंसर ऑप्शन नंबर शाह। एक्स में यदि हम एसिड मिलाएं अम्ल, तो एच टू गैस रिलीज होगी, हाइड्रोजन गैस, ठीक है। दिया सलाई में किस अधातु का उपयोग किया जाता है? तो दिया सलाई जो माचिस होती है ना, सो माचिस में जो है बच्चों सैंतीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ लाल फास्फोरस, ठीक है। अगला है, सोनू ने मैग्नीशियम के तार को जलाया, इससे बनी राख में थोड़ा पानी मिलाकर विलयन बनाया, फिर उसमें लाल लिटमस पत्र द्वारा परीक्षण किया, वह नीला हो जाता है। तो बताइए वह विलयन किस प्रकृति का है? तो बच्चों जो नीला लिटमस, अगर लिटमस पेपर नीले से लाल हो जाए तो वो अम्ल होता है, ठीक है, और लाल से नीला हो जाए तो वो क्षार होता है। यहाँ पर अड़तीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा क्षार हो गया वो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सोनू ने मैग्नीशियम के तार को जलाया, इससे बनी राख में थोड़ा पानी
थोड़ा पानी मिलाकर विलयन बनाया, फिर उसमें लाल लिटमस पत्र द्वारा परीक्षण करने पर पाया कि वह नीला हो जाता है। तो बताइए उसमें किस विलयन का, अच्छा ये तो हो गया ना अपना क्षारीय। उनतालीसवें का क्वेश्चन है कि घरों में तांबे के लोटे की चमक कुछ दिनों में कम हो जाती है, इसका उपयुक्त कारण क्या है? तो उनतालीसवें का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर the, वायु और नमी के संपर्क के कारण उसकी चमक कम हो जाती है। सोडियम धातु से निर्मित यौगिक नहीं है। चालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर the, चूना पत्थर। ऐसे पदार्थ जिनकी आकृति और आयतन निश्चित होता है वे कहलाते हैं। इकतालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ठोस। ठोस की आकृति और आयतन निश्चित होता है, उसके जो कण है वो एक दूसरे से ज़्यादा चिपके हुए रहते हैं, ठीक है। निम्न में से मिश्र धातु है, तो बयालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर शाह पीतल, ठीक है। मुकेश को सर्दी के मौसम में मक्का के ढोकले बहुत पसंद हैं। मक्का निम्न में से किस प्रकार की फसल है? तो बच्चों तैंतालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, खरीफ की फसल है मक्का, ठीक है। अब देखते हैं अगला चवालीस का क्वेश्चन है, राधा गेहूं की फसल बोने कुछ दिनों बाद अचानक पौधे को उखाड़ उखाड़ कर फेंकती है, वह ऐसा क्यों करती है? तो क्वेश्चन नंबर चवालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, गेहूं के पौधों को पर्याप्त पोषक तत्व प्राप्त करने के लिए, ठीक है। अनावश्यक पौधों को हम निराई करते हैं ना, तो दूसरे पौधे जो उगाते हैं उनको हम उखाड़ के फेंक देते हैं। अगला है, निम्न में से रबी की फसल का सही युग्म कौन सा है? तो पैंतालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, मटर और सरसों, जो ठंड में उगाई जाती है, ठंड के मौसम में रबी की फसल है। पालक की सब्जी में पौधे के किस भाग का उपयोग होता है? तो बच्चों पालक की सब्जी में पत्ती का उपयोग होता है, आपने देखा होगा, ठीक है। निम्न में से कौन सा स्वपोषी पादप है? स्वपोषी मतलब खुद अपना भोजन बनाता है। सैंतालीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, बरगद, ठीक है। अगला है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए आवश्यक तत्व है। तो बच्चों प्रकाश संश्लेषण के लिए जो सबसे आवश्यक तत्व है अड़तालीसवें का सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी सी ओ टू यानी कार्बन, प्रकाश और क्लोरोफिल, तीनों का मौजूद होना जरूरी है, तभी प्रकाश संश्लेषण होगा, पेड़ पौधे अपना खाना बनाएंगे, ठीक है। अगला है उनचासवां, गोबर पर लगन लगने वाला छत्रक किस प्रकार का होता है? तो आंसर हो जाएगा उनचासवें का सही आंसर हो जाएगा मृतजीवी, ठीक है। अगला है, कीटभक्षी पादपों का सही युग्म बताइए। कीटभक्षी जो कीड़ों को खाते हैं, वैसे पादप यानी पौधे बताना है। पचासवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ड्रोसेरा और घटपर्णी यानी पिचर प्लांट जो है कीड़ों को खाते हैं, कीटभक्षी हैं। अगला है, सहतूत किस प्रकार का फल है? तो इक्यानवे का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, संग्रहित फल सहतूत, ठीक है। अगला है आपका टेमीफ्लू नामक दवाई किस रोग के उपचार के लिए दी जाती है? तो बावनवे का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर the, swine flu के लिए, ठीक है।
टेमीफ्लू नामक दवाई। अगला है, सर्दी जुकाम में आपको मुख पर खांसते समय रूमाल रखने को क्यों कहा जाता है? तिरपनवे का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, यह एक संक्रामक रोग है, यह फैलता है, इसलिए हमें मुंह पर कुछ ना कुछ रख लेना चाहिए जिससे जो वायरस है वो बाहर ना फैले। टूथपेस्ट बनाने में किस सूक्ष्म जीव का उपयोग होता है? तो चौवन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस, ठीक है। आ तालाबों के किनारे हरे रंग की फिसलनदार काई जम जाती है, यह किस प्रकार का सूक्ष्म जीव है? तो बच्चों पचपन में का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, शैवाल बोलते हैं इसको, ठीक है, काई को। दस्त लगने पर डॉक्टर ओ आर एस घोल के उपयोग की सलाह देते हैं। ओ आर एस का पूरा नाम क्या है? तो भैया इसका सही नाम है आपका छप्पन में का option number oral rehydration solution. Bharat का प्रथम कृत्रिम उपग्रह कौन सा है? कृत्रिम मतलब मानव निर्मित उपग्रह। देखो प्राकृतिक उपग्रह तो पृथ्वी का है कौन सा? चंद्रमा है, बाकी सब मैनमेड हैं जो सैटेलाइट वगैरह घूम रही है उन्हीं को बोलते हैं। तो संतानवे का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, आर्यभट्ट, जो इंडिया का सर्वप्रथम बनाया गया सैटेलाइट है। दही जमने की क्रिया में सबसे उपयोगी सूक्ष्मजीव कौन सा है? तो अंठानवे का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु ही जो है दही को जमाता है सूक्ष्मजीव। सानू को नींबू की शिकंजी पीने से कौन से विटामिन की प्राप्ति हुई? तो नींबू की शिकंजी पीने से विटामिन सी की प्राप्ति उसको हो जाएगी उनसठवीं का सात। साठवें का इस वीडियो का आखिरी आंसर देखेंगे। प्रसून के पैरों की हड्डियां मुड़ गई हैं, घुटने आसपास आ गए हैं, बताइए उसके शरीर में किस विटामिन की कमी हो गई है? तो बच्चों साठवें का सही आंसर हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से हमको जो है जो हड्डियां हैं वो कमजोर होने लगती हैं। I hope कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्दी ही। Take care.